नमस्कार, हमारे YouTube channel में आप सब लोगों का स्वागत है। तो कैसे हैं आप? I hope आप ठीक होंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, क्योंकि इस चैनल पे आपको सिर्फ बागवानी से रिलेटेड जानकारियाँ दी जाती हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो हमारे सामने जो ये ट्री है, ये पलम का ट्री है, ये Black amber का ट्री है। तो इसमें ऑलमोस्ट सेटिंग हो चुकी है और इसमें फ्रूट सेटिंग भी कंप्लीट हो चुकी है। और इसमें जो हमें क्रॉप मिल रही है, बहुत ही बेबार क्रॉप इसमें लगी हुई है, इसमें फुल क्रॉप है। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ, नोटिस कर पा रहा हूँ, तो इसमें फर्स्ट बार इतनी हाई क्रॉप लगी है। तो इस बार तो हमारे पलम बहुत ही अच्छे हैं। और मैक्सिमम जगह जहाँ भी हमने देखा है, अगर हम हाइट की बात करें या लो हाइट की बात करें तो सब जगह Plum की क्रॉप बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। कि हमने आपको पिछली वीडियोस में भी बताया था कि Plum का क्या रोल रहता है हमारी बागवानी के क्षेत्र में और Plum हमारे लिए क्या महत्व रखता है। तो Plum जो है किस तरह हमारे लिए एक अच्छी आमदनी का स्रोत हो सकता है, तो उसका एक जवाब मैं आज एक देना चाहता हूँ, जो कि ये है, जो ये आपको सेटिंग इसमें दिख रही है। क्योंकि जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इसमें जो Plum लगे हैं, क्योंकि Black amber जो एक वैरायटी है, ये एक सेल्फ पॉलिनेटर वेराइटीज़ है, तो इसमें आमतौर पे प्रोडक्शन ठीक ही रहती है क्योंकि ये सेल्फ पॉलिनेटर वेराइटीज़ है। और मार्केट के हिसाब से भी हमें Plum पे अब विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि Plum जो है हमारी आमदनी को बढ़ा सकता है। और साथ ही में हमारे जो लो हाइट के इलाके हैं, ख़ास तौर पे वो क्षेत्र जहाँ पे सेब की खेती पॉसिबल नहीं है, उन क्षेत्रों में Plum की खेती करके हम उन क्षेत्रों को बागवानी के दायरे में ला सकते हैं, जिससे वहाँ के किसानों को जैसे उनको एक आय का एक अच्छा और पक्का स्रोत मिल जाएगा। क्योंकि मार्केट के हिसाब से Plum की डिमांड बहुत ही ज़्यादा अच्छी बढ़ रही है और इसकी जो मार्केट है बहुत ही अच्छी बन रही है। और हम साथ में बात करें जो इसके फ़ायदे की, तो हमारे शरीर के लिए भी इसके बहुत ही अच्छे फ़ायदे रहते हैं, क्योंकि विभिन्न प्रकार के पोषक तत्वों से परिपूर्ण होने के कारण इसका हमारे शरीर पे और हमारे स्वास्थ्य पे बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ता है।
हमारे क्षेत्रों में जहाँ पर भी हमारे किसी कारणवश या फिर पथरीली ज़मीन होने के कारण या फिर बंजर ज़मीन जहाँ पे सेब की खेती पॉसिबल नहीं है तो वहाँ पर भी पलम की खेती करके हम जो है अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। और पलम की उन्नत खेती करके भी हम जो है बहुत ही अच्छा पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि पलम एक बहुत ही शॉर्ट पीरियड क्रॉप है। तो इसमें जो है आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हाईएस्ट जो इसका क्रॉप पीरियड रहता है हाईएस्ट डेढ़ से तीन मंथ के बीच में रहता है। इसी टाइम पीरियड के बीच में ये जो फसल होती है ये तैयार हो जाती है। तो आजकल तो ट्रेंडिंग में बहुत सारी प्रजातियाँ जो पलम की चल रही है, परंतु एक अच्छे मार्केट के लिए पलम की वो प्रजाति लगाना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य हो जाता है, जिसकी शेल्फ लाइफ बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, क्योंकि एक अच्छी शेल्फ लाइफ वाला पलम लंबे समय तक मार्केट पर टिक सकता है। और कई हाल ही में पलम की खेती को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्रकार के जो है संगठन बन चुके हैं, जैसे कि पीजीए जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रुप्स है, संस्था है। तो उनका संचालन श्री दीपक सिंघा जी बहुत ही अच्छे से कर रहे हैं और उनके नेतृत्व में पलम की खेती बहुत ही प्रदेश में बहुत ही अच्छे तरीके से फल फूल रही है। तो प्रदेश के विभिन्न ज़िलों में इसका विस्तार हो रहा है। तो पलम की खेती हमारे लिए एक फ़ायदे का सौदा है।